दोस्तों केदारनात में हुई एक बड़ी हादसा, केदारनात में यत्रियों को ले जा रहा है हेलिकॉप्टर हुआ क्रेश, पाइलट समेट साथ लोगों की मौत चलिए आपको बताता हूँ कि यह हादसा कैसे हुई और कहां हुई कहा जा रहा है कि गुफ्ट कासी से केदारनात उड़ान के दोरान या हादसा हुआ है आसंका जताई जारे है कि गुफ्ट कासी से केदारनात घाटी की तरफ बढ़ने के दोरान या हादसा हुआ होगा वहां राहत और बचाओ कारिया जारी है केदारनाथ में हेलिकोप्टर क्रे सोनी की वेज़े से बड़ा हादसा हो गया है इस हादसे में साथ लोगों की मौत हो गई बताया जा रहा है कि केदारनाथ से दो किलो मीटर दूर गरूर चटी में यह हादसा हुआ है आपको बता दे कि दो दिन बाद परधान मंत्री नरेंद्र मोदी क्यदार नात और बद्रीनात के दोरे पर जाएंगे उत्रा खंड के मुख मंत्री पुसकर सिंग धामी ने इस हादसे पर खेद जाताया है उन्होंने कहा है कि केदार नात के समीब गर्लूर चट्टी में दुर्भाईग्यपूर्ण हेलिकॉप्टर क्रेस में कई लोगों की हताहत होने के अत्यन्त दुखत समाचार प्राप्त हुआ है राहत और बचावकारी है तुएसडी आरेफ और जीला परसासन की टीम वहां राहत और बचावकारी के लिए पहुँची है इधर नागरिक और मुडान मंत्री ज्योती रादित सिंध्या ने भी ट्वीट कर इस हादसे पर दुख जताया है केंद्री मंत्री ने ट्वीट करते हुए कहा है कि केदार नाथ में हेलिकोप्टर का घटना गरस्त होना दुर्भाई के पूर्ण है हम राज सरकार के टच में हैं और हादसे में नुक्सान का आंकलन कर रहे हैं हम लगातार हालात पर नजर बना कर रख रहे हैं मिर्थको को लेकर जानकारी जो सामने आई है उसके मुताबिक मिर्थको में तीन लोग उजरात के रहने वाले बताये जा रहे हैं अन मिर्थको की पाचान की कोशिस अभी जारी है हेलिकोप्टर किस वज़ा से हादसे का सिकार हुआ है अभी इसकी जानकारी नहीं मिल पाई है इस बात की अब जाच होगी कि हादसा खराब मौसम की वज़ा से हुआ है या फिर हेलिकोप्टर की तकनीकी खराबी की वज़ा से हुआ है हादसे की दोरान आग की तेज लपते देखी गई है इस हादसे में हेलिकॉप्टर पूरी तरह से नस्ट हो गया है हेलिकॉप्टर क्रेस को लेकर जो वीडियो सामने आये हैं उनमें हेलिकॉप्टर का मलबा भी नजर आ रहा है